तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू के drakhsha के किताब से चार चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं। चैप्टर नंबर 27 से लेकर थ्री ज़ीरो थर्टी यानी कि तीस चैप्टर तक, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, टोटल चार चैप्टर हो रहे हैं, ठीक है ना। चारों चैप्टर जो है गज़ल है, इसीलिए मैं इसको एक ही वीडियो में कंप्लीट करा रही हूँ। ये जो दोनों गज़ल हैं चैप्टर नंबर 27 में और चैप्टर नंबर 28 में, इन दोनों गज़ल के राइटर एक ही हैं, वो है मुबारक अज़ीमाबादी। और उसी तरह चैप्टर नंबर जो 29 में Gazal दी गई है और चैप्टर नंबर थर्टी तीसवें चैप्टर में जो Gazal दी गई है, इन दोनों Gazal के राइटर एक ही हैं, अहमद फ़िराज़। यानी कि टेंथ क्लास के उर्दू के बुक में आप लोगों को मुबारक अज़ीमाबादी की दो Gazal पढ़नी है और अहमद फ़िराज़ की भी दो Gazal पढ़नी है। बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग कंप्लीट करेंगे इस इन चारों चैप्टर को। हर एक पॉइंट को मैं आप लोगों को बताते चलूँगी, लेकिन शॉर्ट कट में हम लोग मतलब बढ़ेंगे आगे और हर एक पॉइंट को कवर करते हुए। ऐसा नहीं है कि मैं आप लोग को शॉर्टकट में कंप्लीट कराऊंगी तो कोई पॉइंट छूट जाएगा, ऐसा नहीं है। बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक पॉइंट को कवर करते हुए चारों चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। किस किस तरह से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस तरह पूछे जा सकते हैं, ये मैं आप लोग को बताते चलूँगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम लोग हर एक चैप्टर को एक अलग वीडियो में विस्तार से पढ़ेंगे तो भी आप लोग पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं हर एक चैप्टर को एक सेपरेट वीडियो में, मतलब हर अलग अलग वीडियो में आप लोगों को विस्तार से पढ़ाई भी हूँ एकदम डीपली। तो उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा हर एक चैप्टर का सेपरेट वीडियो, हर एक चैप्टर का। आप लोग वहाँ से जाकर हर एक चैप्टर को एकदम विस्तार से पढ़ सकते हैं अलग अलग वीडियो में, ठीक है ना। तो खैर जो भी वहाँ पर मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर पढ़ना है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि मैं शॉर्ट कट लेकर चलूँगी और एक वीडियो में चार चैप्टर कंप्लीट होगा शॉर्ट कट में, लेकिन हाँ एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और सबसे पहले समझते हैं कि Gazal किसे कहते हैं, क्योंकि Gazal हम लोग पढ़ने वाले हैं तो ये तो पता रहना चाहिए ना कि Gazal किसे कहते हैं। तो देखिए Gazal जो है ना शेर व शायरी के अंदाज़ में ही लिखी जाती है, ठीक है ना। और Gazal में ज़्यादातर इश्क आशिकी की बातें होती है, औरतों से या फिर औरतों की बातें होती हैं। ये बहुत पहले माना जाता था जदीद ज़माने में, लेकिन अभी ज़माना बदल चुका है। अभी के ज़माने में Gazal में जो है ना बहुत सारे टॉपिक आकर जुड़ गए हैं। अभी के ज़माने में Gazal का मतलब होता है जज्बातों का इजहार कर देना शेर व शायरी के अंदाज़ में लिखकर। अब आपका जज्बात सियासी भी हो सकता है, समाजी भी हो सकता है, इश्किया भी हो सकता है, मतलब किसी भी तरह का आपका जज्बात हो सकता है, उसको शेर व शायरी के अंदाज़ में लिख कर बयान कर दीजिए तो उसी को कहते हैं Gazal. मतलब Gazal में अब सभी तरह के टॉपिक आकर जुड़ चुके हैं, ठीक है ना। अब आपका कोई भी जज्बात हो सकता है, सियासत से, पॉलिटिक्स से रिलेटेड, ठीक है, समाज से रिलेटेड, इश्क से रिलेटेड, ठीक है ना, सभी तरह के टॉपिक आकर लगभग जुड़ चुके हैं Gazal में, ठीक है। तो अब बात आती है कि चलो शेर व शायरी के अंदाज़ में, मतलब कि हमारे अंदर हम जो भी फील कर रहे हैं, जो भी हमारे अंदर जज्बात है, अगर उसको शेर व शायरी के अंदाज़ में किसी भी तरह लिख दिए तो क्या उसको गज़ल कहेंगे? तो जी नहीं। गज़ल लिखने के दौरान गज़ल लिखने के नियम और कानून को भी फॉलो करना पड़ता है और कुछ नियम कानून होते हैं गज़ल के जो कि उसको फॉलो करके गज़ल लिखना पड़ता है। तो आखिर वो नियम कानून है क्या? तो गज़ल के कुछ नियम कानून हैं जैसे कि मिसरा, शेर और उसके बाद से रदीफ़, काफ़िया वगैरह। तो इसको समझ लीजिए क्योंकि आप लोग के एग्ज़ाम में हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे। देखिए, इसको समझाने के लिए कि मिसरा किसे कहते हैं, शेर किसे कहते हैं, मैं आप लोगों को स्क्रीन पर एक इमेज दिखा रही हूँ, आप लोग देखिए ज़रा, इमेज शो हो रहा होगा आप लोगों को। ये वही गज़ल है जो कि आप लोगों को पढ़ना है चैप्टर नंबर 27 में, उसी गज़ल का मैं इमेज दिखा रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं, इस गज़ल के पहले लाइन को पढ़िए। सातें गुजरी जो गफलत में समझ ले खो गई, फिर के आने की नहीं नादा घड़ियाँ जो गई। अब ये इस गज़ल का पहला लाइन है और इस गज़ल के पहले लाइन में आप लोगों को ये जो दोनों खंड दिखाई, जो दोनों सेंटेंस दिखाई दे रहे हैं ना, इसी को कहते हैं हम लोग मिसरा। यानी कि पहले लाइन में जो पहला मिसरा है वो आप लोगों के दाएं हाथ के तरफ है और जो दूसरा मिसरा है वो आप लोगों के बाएं हाथ के तरफ है। आप लोग देख सकते हैं पहले लाइन में जो सेंटेंस लिखा गया है ना, उसको दो खंडों में बांटा गया है। पहला खंड, पहला सेंटेंस आप लोग के दाएं हाथ की तरफ और दूसरा खंड, दूसरा सेंटेंस आप लोग के बाएं हाथ की तरफ। इसी को तो कहते हैं मिसरा, यानी कि एक लाइन में दो मिसरा हो गया, ठीक है। उसी तरह दूसरे लाइन में भी दो मिसरा है, उसी तरह तीसरे लाइन में भी दो मिसरा है और चौथे लाइन में भी दो मिसरा है। बस इसको ऊपर नीचे करके लिख दिया गया है। अगर पहले लाइन को उठाकर दाएं तरफ रख दिया जाए और दूसरे लाइन को उठाकर बाएं तरफ रख दिया जाए तो बिल्कुल पहले वाले लाइन की तरह ही हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि मिसरा किसे कहते हैं। अब समझिए कि शेर क्या है। देखिए, दो मिसरे मिलकर एक शेर बनते हैं, ठीक है। जिस तरह आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जो गज़ल है, इस गज़ल में पहले लाइन में दो मिसरे हैं, ठीक है। तो इन दोनों मिसरों को इकट्ठे में एक साथ कहते हैं शेर, यानी कि एक शेर में दो मिसरे होते हैं, ये याद रखिएगा, दो मिसरे से एक शेर बनता है। तो पहले लाइन में जो है ना दो मिसरे हैं, इसको क्या कहेंगे, पहला शेर कहेंगे। उसी तरह दूसरे लाइन में देखिए दो मिसरे हैं, ठीक है, इसको भी क्या कहेंगे, शेर कहेंगे, यानी कि इस गज़ल का दूसरा शेर है। उसी तरह तीसरे लाइन में भी दो मिसरे हैं, यानी कि इस गज़ल का ये तीसरा शेर है। उसी तरह चौथे लाइन में दो मिसरे हैं, यानी कि वो चौथा शेर है, ठीक है ना। तो मिसरा और शेर समझ में आ गया। अब समझते हैं कि रदीफ़ और काफ़िया किसे कहते हैं। रदीफ़, गज़ल में जो शेर होता है ना, शेर के दोनों मिसरे के लास्ट में चले जाइए, लास्ट वाला वैसा लफ्ज़ जो प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ में सेम हो, उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं रदीफ़। सबसे लास्ट में जाना है आप लोगों को। इसको समझने के लिए आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा। आप लोग को स्क्रीन पर शो हो रहा है, इसको पढ़ कर देखिए। इस गज़ल के पहले मिसरों को, पहला मिसरा और दूसरा मिसरा, पहला जो शेर है, इस पहले शेर के दोनों मिसरे को पढ़िए। सातें गुजरी जो गफलत में समझ ले खो गई, लास्ट में क्या आ रहा है? गई। उसी तरह दूसरा मिसरा पढ़िए, फिर के आने की नहीं नादा घड़ियाँ जो गई, लास्ट में क्या आ रहा है? गई। यानी कि पहले शेर के दोनों मिसरे का जो लास्ट वाला लफ्ज़ है जो है ना, वो तलफ़्फ़ुज़ में सेम है, गई और गई। दोनों मिसरे के लास्ट में क्या आ रहा है? गई और गई, दोनों का तलफ़्फ़ुज़ जो है ना एक जैसे लफ्ज़ है, तलफ़्फ़ुज़ भी यानी कि प्रोनाउंसिएशन भी सेम है और दोनों लफ्ज़ जो है ना एक ही जैसे हैं। पहले मिसरे में भी गई, दूसरे मिसरे के भी लास्ट में क्या है? गई। इसी को तो कहते हैं रदीफ़। उसी तरह दूसरे शेर का दोनों मिसरा पढ़िए, क्या कहें क्या क्या किया तेरी निगाहों ने सुलूक, दिल में आई दिल में ठहरी दिल में कांटे बो गई। आप लोग देख सकते हैं इस गज़ल के दूसरे शेर में, दूसरे शेर के पहले वाले मिसरे में रदीफ़ नहीं देखने को मिल रहा है, यानी कि दूसरे शेर के पहले वाले मिसरे में गई नहीं है बल्कि दूसरे वाले मिसरे में गई है। दिल में आई दिल में ठहरी दिल में कांटे बो गई, यानी कि दूसरे वाले मिसरे में गई है। उसी तरह तीसरे शेर को देख सकते हैं, तीसरे शेर के पहले वाले मिसरे में गई नहीं है बल्कि दूसरे वाले मिसरे में गई है, यानी कि दूसरे वाले मिसरे में रदीफ़ है। ठीक है ना। तो इसी तरह रदीफ़ होता है, यानी कि मिसरे के सबसे लास्ट वाला लफ्ज़ जो कि तलफ़्फ़ुज़ प्रोनाउंसिएशन में सेम हो उसी को कह, क्या कहते हैं? रदीफ़ कहते हैं। और रदीफ़ जो होता है ना, पहला जो शेर होता है ना, पहले शेर के दोनों मिसरे में होता है, लेकिन पहले शेर को छोड़कर बाकी जितने भी शेर हो, शेर होते हैं ना, उसके पहले मिसरे में रदीफ़ नहीं होता बल्कि दूसरे वाले मिसरे में रदीफ़ होता है। जैसा कि आप लोग को मैं आप लोगों को बताई भी इस गज़ल में उसी तरह है, पहले शेर के दोनों मिसरे में रदीफ़ है, गई गई, लेकिन बाकी जितने भी शेर हैं उनके पहले वाले मिसरे में रदीफ़ नहीं है बल्कि दूसरे वाले मिसरे में है। ठीक है ना। तो रदीफ़ समझ में आ गया। अब समझते हैं काफ़िया। रदीफ़ के ठीक पहले चले आइए, रदीफ़ के ठीक पहले वाले लफ्ज़ को कहते हैं हम लोग काफ़िया। जैसे कि देखिए, पहले शेर के जो पहला वाला मिसरा है ना, इसके रदीफ़ के ठीक एक कदम पीछे चले आइए, गई से ठीक एक कदम पीछे आने पर लिखा हुआ है खो, और उसी तरह दूसरे वाले मिसरे को देखिए, लिखा हुआ है जो, गई के पहले खो, गई के पहले जो। उसी तरह दूसरे वाले शेर के दूसरे मिसरे में देखिए, जहाँ पर रदीफ़ है गई, उसके ठीक पहले लिखा हुआ है बो। उसी तरह तीसरे शेर में देखिए, तीसरे शेर के दूसरे वाले मिसरे में जहाँ पर रदीफ़ है गई, उसके ठीक पहले क्या है रो। और उसी तरह चौथा मिसरा जो है, चौथा शेर है, उसके दूसरे वाले मिसरे में देखिए, गई के पहले क्या है हो, यानी कि खो, जो, बो, रो, हो, सभी जितने भी ये लफ्ज़ है ना, सभी का प्रोनाउंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ सेम है ना, उच्चारण भले ही लफ्ज़ सेम नहीं है, मिल नहीं रहे हैं, लेकिन तलफ़्फ़ुज़ उच्चारण तो सेम है ना, तो इसको कहते हैं काफ़िया। रदीफ़ के ठीक पहले आने वाले लफ्ज़ को जिसका प्रोनाउंसिएशन सेम हो उसको कहते हैं हम लोग काफ़िया। तो I hope आप लोग को रदीफ़ और काफ़िया समझ में आ गया होगा। इस बस और कुछ नहीं होता है। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए गज़ल लिखी जाती है। अगर आप लोगों को गज़ल लिखनी है, अपने जज्बातों का इजहार करना है, तो शेर व शायरी के अंदाज़ में तो लिख कर इजहार करना है, ठीक है, लेकिन रदीफ़ और काफ़िया का भी ख्याल रखना पड़ता है।
ठीक है ना। तो इस तरह से गज़ल लिखी जाती है। तो आई होप आप लोगों को रदीफ़ काफ़िया समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को गज़ल लिखनी है तो बस रदीफ़ और काफ़िया का ध्यान रखें आप लोग और लिखें, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब जो है इन दोनों गज़ल को, दोनों गज़ल नहीं चार गज़ल है, दो गज़ल मुबारक अज़ीमाबादी का और दो गज़ल अहमद फ़राज़ का। तो ये चारों गज़ल को हम लोग पढ़ेंगे और हर एक लाइन को पढ़कर मैं आप लोगों को अर्थ बताऊंगी, टेंशन फ्री रहें। सबसे पहले हम लोग राइटर के बारे में पढ़ेंगे। इन दोनों गज़ल के जो राइटर हैं मुबारक अज़ीमाबादी, इनके बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है आप लोगों के बुक में, चलिए उसको समझ लेते हैं, क्योंकि राइटर से क्वेश्चन पक्का है कि पूछेगा, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। ठीक है, चलिए मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश के बारे में अगर बात करें तो इनकी पैदाइश हुई थी 21 अप्रैल अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को ताजपुर ज़िला दरभंगा में। कहाँ हुई थी? ताजपुर ज़िला दरभंगा में, और वो भी नहीं तो फ्राइडे यानी कि जुम्मा के दिन, ठीक है ना, 21 अप्रैल अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। मुबारक अज़ीमाबादी की तालीम व तरबियत जो है ना, अगर इसके बारे में बात की जाए तो मुबारक अज़ीमाबादी की तालीम मैट्रिक तक थी, बस मैट्रिक ही ये किए थे, मैट्रिक तक पढ़ाई किए थे। शेरी मजमुआ की बात कर लें तो शेरी मजमुआ यानी कि इनके शेर व शायरी का किताब का नाम है जलवा दाग, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, याद रखिएगा। मुबारक अज़ीमाबादी के शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम है जलवा दाग, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को प्रकाशित हुआ था। बचपन से ही इनको शेर व शायरी का बहुत ज़्यादा शौक़ था। और इनके वालिद जो थे ना, फ़िदा हुसैन वामक, याद रखिएगा इनके पिताजी का नाम है फ़िदा हुसैन वामक। तो इनके जो वालिद थे फ़िदा हुसैन वामक, वो भी बहुत बड़े शायर थे और यही वजह है कि इनको शायरी विरासत में मिली थी, क्योंकि बहुत बड़े बड़े शायरों से पकड़ थी, ठीक है ना। और ये भी शेर व शायरी स्टार्टिंग से ही किए थे, मतलब बचपन से ही शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे और यही वजह है कि इनको शायरी विरासत में मिली थी। काफ़ी ये मशहूर हुए। और भले ही इनकी पैदाइश जो है ना ताजपुर ज़िला दरभंगा में हुई थी, लेकिन ये अलग अलग जगह गए थे, कभी दिल्ली कभी पटना, अलग अलग जगह पर ये जो है ना हिजरत किए थे, लेकिन लास्ट में ये पटना में आ गए और पटना में ही रहने लगे। ठीक है, आखिरकार ये पटना में आकर रुक गए और हमेशा के लिए आ गए पटना और पटना ही रहने लगे। आगे बढ़ते हैं। मुबारक अज़ीमाबादी जो है ना, इनकी फ़ारसी की दो किताबें याद रखिएगा, पहला है मिज़ानुल तब और दूसरा है तबुल कबीर। क्वेश्चन पूछ सकता है, अभी तक तो पूछा नहीं गया है, लेकिन आप लोगों के समय पूछ सकता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुकूमत हिंद ने मुबारक अज़ीमाबादी की अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए सौ रुपये माहवार वजीफ़ा मुकर्रर किया। मुबारक अज़ीमाबादी जैसा कि मैं आप लोगों को बताई शेर व शायरी में काफ़ी दिलचस्पी रखते थे और इनका टीचिंग सर्विस बहुत ज़्यादा था, तो इनके अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए यानी कि टीचिंग सर्विस का एतराफ़ करते हुए शाबाशी देते हुए उन्नीस सौ चौवन में हुकूमत हिंद ने यानी कि भारत सरकार ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, तो हुकूमत हिंद ने सौ रुपये माहवार वजीफ़ा मुकर्रर मुकर्रर कर दिया, यानी कि इनके अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए सौ रुपया इनका मंथली कर दिया, ठीक है ना। और उस वक्त ये बहुत ही ज़्यादा था। कब की बात है? अट्ठारह एटीन सिक्सटी नाइन की बात है, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। इनके उर्दू शायरी के जो उस्ताद थे ना, उनका नाम था दाग दहलवी। याद रखिएगा, most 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 VVI question. Question पूछता है कि मुबारक अजीमाबादी के उर्दू शायरी के उस्ताद का नाम क्या है या फिर उर्दू शायरी के उस्ताद कौन थे? ऑप्शन में दिया रहेगा दाग दहलवी। नहीं तो एक और क्वेश्चन पूछता है, मतलब ये दोनों समझिए कि फेवरेट क्वेश्चन है। उर्दू शायरी का उस्ताद पूछेगा, नहीं तो फ़ारसी शायरी का उस्ताद पूछेगा। तो अगर क्वेश्चन पूछे कि मुबारक अजीमाबादी के फ़ारसी शायरी का उस्ताद कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा अब्दुल हमीद परेशान, इसको लगा देना है। तो दोनों टीचर का नाम याद रखना है, मुबारक अजीमाबादी के उर्दू शायरी के टीचर यानी कि उर्दू शायरी के उस्ताद जिनसे ये राय लिया करते थे वो थे दाग दहलवी। और जो है ना दाग दहलवी जो थे वो टीचर बने थे, उस्ताद बने थे उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को। और जब तक इनकी मौत नहीं हो गई, यानी कि दाग दहलवी की मौत हुई थी, इंतकाल हो गया था इनका उन्नीस सौ अंठानवे को, तो जब तक इनकी मौत नहीं हुई तब तक वो मुबारक अजीम आबादी के उस्ताद बने रहे थे। ठीक है, तो ये याद रखना है। और फ़ारसी शायरी के उस्ताद का नाम मैं आप लोगों को बता ही दी, अब्दुल हमीद परेशान। और आखिरकार मुबारक अजीमाबादी का इंतकाल हो गया था 12 दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को। ये हो गया कंप्लीट मुबारक अजीमाबादी के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था वो हर एक चीज़ बता दी। अब चलिए इन दोनों गज़ल को पढ़कर प्रत्येक लाइन का अर्थ मैं आप लोगों को बताती हूँ, यानी कि मानी आप लोगों को बता देती हूँ। तो पहली गज़ल को पढ़कर सबसे पहले मैं तशरीह कर देती हूँ और उसी तरह दूसरी गज़ल को भी मैं पढ़कर तशरीह करूँगी। एक साथ दोनों गज़ल कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि सत्ताईस अट्ठाईस चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। और फिर मैं अहमद फ़िराज़ के बारे में डिटेल्स बताऊँगी और फिर ये दोनों गज़ल को कंप्लीट करेंगे और चारों चैप्टर एक साथ कंप्लीट हो जाएगा। बस आप लोग अंत तक बने रहें, भागिएगा नहीं वीडियो को बीच में से छोड़कर। ये नहीं कि थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया तो बहुत पढ़ लिए, अब थोड़ा देर रेस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा घूम लेते हैं, ऐसा नहीं है। आप लोग पूरा कंप्लीट वीडियो देखिए स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए, और समझिए ध्यान से और सुनिए। अभी मैं तशरीह करने जा रही हूँ ना, इसको ध्यान से सुनिए, क्योंकि अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देगा ना तो फिर आप धरे के धरे वहीं पर बैठे के बैठे ही रह जाएंगे। क्या लिख कर आएंगे आप लोग, ज़रा सोचिए। तो ध्यान से सुनिए। इस गज़ल से मतलब कोई भी गज़ल का दो लाइन उठाकर आप लोग के एग्ज़ाम में पूछ सकता है कि तशरीह कीजिए इसका, तो पता रहेगा, मतलब तभी तो आप लोग तशरीह करेंगे ना। तो समझिए, यहाँ पर ध्यान से सुनिए। लिखा हुआ है, पहली गज़ल में लिखा हुआ है कि सातें गुजरी जो गफलत में समझ ले खो गई, फिर के आने की नहीं नादा घड़ियाँ जो गई। यहाँ पर बोला जा रहा है सातें यानी कि समय, वक्त, जो समय बीत चुका है ना, चाहे आप यूं ही उसको बर्बाद कर दिए हों, बिना वजह उसको बर्बाद किए हों, या फिर जिस भी वजह से, मतलब जो समय बीत गया अब दोबारा वो आने वाला नहीं है। फिर के आने की नहीं नादा घड़ियाँ जो गई, यानी कि जो घड़ी जो समय बीत चुका है वो वापस आने वाला नहीं है, चाहे आप जिस तरह भी समय को वेस्ट किए हों, ठीक है ना, जिस भी चीज़ में, फालतू की चीज़ में या फिर काम की चीज़ में, जिस तरह से भी, लेकिन जो समय बीत गया है अब वो वापस आने वाला नहीं है। समझ लीजिए कि वो खो गया, वो समय खो गया। क्या कहें, क्या क्या किया तेरी निगाहों ने सुलूक, दिल में आई, दिल में ठहरी, दिल में कांटे बो गई। बोल रहे हैं यहाँ पर मुबारक अज़ीमाबादी अपने महबूब को ही बोल रहे हैं कि क्या कहें, क्या क्या किया तेरी निगाहों ने सुलूक, दिल में आई, दिल में ठहरी, दिल में कांटे बो गई। तुम्हारी यादें जो है ना हमारे दिल में आई, दिल में ठहरी और दिल में कांटे बो गई। अब हम क्या बताएं तुम्हारी निगाहों ने हमारे साथ क्या क्या सुलूक किया है, कुछ कहने लायक हो तब ना। घर शब वादा मेरा मातम सिरा से कम न था, तुम ना आए हसरतें आ आके मुझको रो गई। बोल रहे हैं मुबारक अज़ीमाबादी कि तुमने वादा किया था कि तुम हमारे घर आओगी, ठीक है ना, तुम तो नहीं नहीं आई, लेकिन तुम्हारे हसरतें, तुम्हारी यादें आ आकर मुझको रुला गई। और हमारा घर जो है ना, ऐसा लग रहा था कि घर में मातम हो रहा हो, यानी कि घर शब वादे मातम सिरा से कम ना था, यानी कि हमारा घर जो है ना वो ऐसा लग रहा था कि मातम हो रहा है, यानी कि मातम से कम नहीं था। तुम आने का वादा की थी और आई नहीं, और तुम्हारी हसरतें, तुम्हारी यादें आ आकर मुझको रुला गई। सोज़ दिल से अश्क आँखों में तवे की बूंद है, और वह यूं ताना जन सावन की झरिया हो गई। यहाँ पर बोला जा रहा है, मुबारक अज़ीमाबादी बोल रहे हैं अपने महबूब को ही कि तुम तो आई नहीं, मतलब वादा करके तुम आई नहीं, तुम्हारी हसरतें, तुम्हारी यादें हमारे दिल व जान में, दिल व जिगर में, ख़्यालों में आ आकर मुझको रुला कर चली गई। अब हमारे जो आँखों से अश्क आंसू निकल रहे हैं ना, वो तवे की तरह गर्म है। अब हमारे आँखों से जो आंसू निकल रहे हैं वो अभी हमें ताना दे रहे हैं, ठीक है ना। अब हमारे आँखों से जो अश्क, जो आंसू निकल रहे हैं, ये सावन की झड़िया हो गई है। ऐसा लग रहा है कि मतलब लग रहा है कि सावन में बरसात जिस तरह होता है ना, झरझर झरझर बारिश होती है, उस तरह हमारे आंखों से सावन की बरसात हो रही है, ठीक है ना। और ये भी हमें ताना दे रही है। तो यहाँ पर हो गया, यही बस लास्ट लाइन था और ये पहल पहली Gazal कंप्लीट यहाँ पर फाइनली। अब चलिए दूसरी Gazal को, ये जो दूसरी Gazal है इसको पढ़कर मैं आप लोगों को बता देती हूँ। लिखा हुआ है कि गिर गए अफसोस किस किस की नज़र से क्या कहें, हम हुए क्या क्या खजल इस चश्मे तर से क्या कहें। यहाँ पर जो है ना मुबारक अज़ीमाबादी बोल रहे हैं कि हम किस किस की नज़र से गिर चुके हैं, क्या बताएं, हमारा चारों तरफ जो है ना, चारों तरफ मेरी बदनामी ही बदनामी हो रही है, हम हर एक की नज़र से गिर गए हैं। अब हम क्या कहें, अब हम इन आंसुओं से भी क्या कहें, क्या कहें, हम कहीं का भी नहीं रहे हैं। यूँ भी कहता है किसी से कोई अपना हाल ज़ार, आप तो सुनते नहीं दीवारों दर से क्या कहें।
मैं आपसे हाल वज़ार अपने दिल की हाल सुनाता हूँ, अपने दिल की बात जो भी होती है मैं आपको बताता हूँ, और आप तो सुनते नहीं हैं, तो दीवार व दर से क्या कहें, दीवार व दर से कहने से कोई फ़ायदा है? हम आपसे अपने दिल के, दिल का हाल बताते हैं, दिल की बात बताते हैं, जो भी बात होता है हम आपसे कहते हैं, और आप तो सुनते ही नहीं हैं, तो दीवार व दर से क्या कहें। सुन रहे हैं नासे नाफहम कि हम दम बखुद कह रहा है हमसे, क्या इस खबर, क्या उस बेखबर से क्या कहें। बोल रहे हैं यहाँ पर मुबारक अज़ीमाबादी, सुन रहे हैं नासी नाफहम कि हम दम बखुद, यानी कि जो नासी है ना, नसीहत देने वाला, वो मुझको नसीहत देते ही जा रहा है, देते ही जा रहा है, लेकिन उस बेखबर को नहीं पता है कि मुझे नसीहत चाहिए ही नहीं, और फ्री एडवाइस देते ही जा रहा है, वो हमको फ्री का नसीहत देते ही जा रहा है, और हमको नसीहत लेना ही नहीं है, यानी कि एडवाइस लेना ही नहीं है। और उस बेखबर से हम क्या कहें कि मुझे उसकी नसीहत नहीं लेनी है, एडवाइस नहीं लेना है, लेकिन फिर भी नसीहत देते जा रहा है। दर्दमंदान मोहब्बत का यह क्या जाने इलाज, चारागर की क्या सुने हम, चारागर से क्या कहें। यहाँ पर जो है ना मुबारक अज़ीमाबादी बोल रहे हैं कि मेरी जो बीमारी है ना, अलग टाइप की बीमारी है, मोहब्बत की बीमारी, दिल की बीमारी, ठीक है ना। हमारे पास डॉक्टर तो है, लेकिन डॉक्टर क्या जाने इसका इलाज, दर्दमंदान मोहब्बत का यह क्या जाने इलाज, यानी कि दिल की बीमारी का, मोहब्बत के दर्द का ये इलाज क्या जाने, ये तो डॉक्टर है, ये कभी कफरोग बतलाएगा, कभी तासीर गर्मी की। आप लोग वो गाना सुने होंगे ना कि ना बजिया वैद्य क्या जाने, हमें दिल की बीमारी है, कभी कफरोग बतलाए, कभी तासीर गर्मी की। वही हाल यहाँ पर मुबारक अज़ीम आबादी के साथ हुआ है। इनको तो दिल की बीमारी है, इनके पास डॉक्टर भी है, लेकिन डॉक्टर क्या जाने दर्दमंदान मोहब्बत की इलाज। वो तो कभी कफरोग बतलाएगा, कभी तासीर गर्मी की, कभी बुखार बतलाएगा। वो क्या जानता है कि इनको किस चीज़ की बीमारी है, इनको तो दिल की बीमारी है, ठीक है ना, मोहब्बत की बीमारी है। तो वही बात यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। ये क्या कहें डॉक्टर से और क्या डॉक्टर की सुने, और डॉक्टर भी इसका क्या इलाज करेगा जब जानता ही नहीं है कि इनको किस चीज़ की बीमारी है, इनको तो दिल की बीमारी है। वही बात है। हर कदम पर खुश जमालों में मुबारक हम लुटे, कैसी कैसी सूरतें गुजरी नज़र से क्या कहें। यहाँ पर जो है ना बोल रहे हैं मुबारक अज़ीम आबादी कि हमारी जो ज़िंदगी है ना वो एक रास्ते के समान है, और इस रास्ते में हर कदम पर मुझे नए नए चेहरे देखने को मिले हैं, नए नए औरतों के सूरतें जो है ना देखने को मिली है। और यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि कैसी कैसे कैसी कैसी सूरतें गुजरी नज़र से क्या कहें, यानी कि इस ज़िंदगी के रास्ते में हर कदम पर कैसी कैसी सूरतें हमारी नज़र से गुजरी हैं, हम क्या बताएं। और इन इन जितने भी नई नई चेहरे, नई नई सूरतें जो गुजरी हैं, इन नए नए चेहरों में हम किस तरह से लुट गए हैं, हम क्या बताएं, बताने को कुछ है ही नहीं, पूरी तरीके से लुट गए हैं, बर्बाद हो चुके हैं, ठीक है ना। तो ये लास्ट लाइन था और दूसरी Gazal जो है ना यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। तो ये फाइनली हो गया मुबारक अज़ीम आबादी की दोनों गज़ल कंप्लीट, यानी कि दो चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब बचा हुआ है मात्र ये दो चैप्टर जो कि अहमद फ़िराज़ की ये गज़ल है। चलिए सबसे पहले समझते हैं अहमद फ़िराज़ के बारे में और फटाफट हम लोग दोनों गज़ल को कंप्लीट करेंगे। देखिए, इनकी पैदाइश जो हुई है वो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को पेशावर में हुई थी, ठीक है। अहमद फ़िराज़ की पैदाइश कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को पेशावर, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, याद रखना है इंपॉर्टेंट समझते हुए। या तो ये पूछ सकता है कि अहमद फ़िराज़ की पैदाइश कहाँ हुई, तो ऑप्शन में दिया रहेगा पेशावर, नहीं तो कब हुई तो उन्नीस सौ तैंतीस। घरेलू माहौल जो था ना, अहमद फ़िराज़ का जो ख़ानदान था, उनका घर का जो माहौल था, घरेलू माहौल, वो अदबी और शायराना था और इसी वजह से इनकी इब्तदाई तालीम जो शुरुआती शिक्षा थी इनको घर पर ही मिली और घर का माहौल अदबी और शायराना होने की वजह से अहमद फ़िराज़ भी जो है ना बचपन से ही शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे, ठीक है ना। कराची यूनिवर्सिटी से कर, कराची यूनिवर्सिटी ने डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री से नवाजा था अहमद फ़िराज़ को। क्यों क्यों नवाजा था इस डिग्री से कराची यूनिवर्सिटी ने? इसलिए कि अहमद फ़िराज़ जो है ना वो अदबी और शेरी खिदमात में इनका काफ़ी योगदान रहा था, इसी वजह से मतलब कि अदबी और शेर व शायरी को, अदब को और शेर व शायरी को एक तरह से विस्तार करने में ये बहुत ही अहम रोल निभाए थे, जिसके वजह से कराची यूनिवर्सिटी जो है ना इनको अहमद फ़िराज़ को डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री से नवाजा था, ठीक है। मुलाजमत ये अलग अलग जगह पर, बहुत जगह पर किए थे, कई जगह पर ये नौकरी किए थे, जैसे कि पेशावर यूनिवर्सिटी में ये लेक्चरर थे, ठीक है, लेक्चरर के तौर पर ये नौकरी किए थे पेशावर यूनिवर्सिटी में। उसी तरह doctor director general of literature रहे ये, डायरेक्टर जनरल ऑफ लिटरेचर के पोस्ट पर इन्होंने मुलाजमत की यानी कि नौकरी की थी। नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान के मैनेजिंग डायरेक्टर भी ये रहे थे। सोचिए, ये अलग अलग जगह पर नौकरी किए थे, मुलाजमत किए थे। और फिर याद रखिएगा ये भी कि ये पाकिस्तान के बेहद मकबूल शायर थे और शायर जो कि एक रुमानी मिजाज के शायर थे, पाकिस्तान के बेहद मकबूल रुमानी मिजाज के शायर थे। यहाँ से क्वेश्चन किस तरह से पूछेगा? क्वेश्चन पूछेगा कि अहमद फ़िराज़ जो है ना किस मिजाज के शायर थे, और ऑप्शन में दिया रहेगा रुमानी मिजाज, तो आप लोगों को धीरे से टिक करना है जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे रुमानी मिजाज। आगे बढ़ते हैं, बारह मजमुआ यानी कि बारह किताब जो है ना अहमद फ़िराज़ का लिखा हुआ शाये हो चुका है, ये याद रखिएगा, बारह मजमुए शाये हो चुके हैं अहमद फ़िराज़ की, ठीक है ना। और मौत से पहले बिहार के दरभंगा के मुशायरे में ये तशरीफ़ लाए थे, याद रखिएगा, अपने मौत से कुछ दिन पहले ये बिहार के दरभंगा के मुशायरे में मुशायरे में तशरीफ़ लाए थे और उसके बाद से इनकी मौत हो गई। और कब ये लाए थे याद रखिए दो हज़ार नौ, 2009 याद रखिएगा, 2009 में ये तशरीफ़ लाए थे बिहार के दरभंगा में। तो समझिए कि 2009 में ही इनका इंतकाल हुआ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली हो गया अहमद फ़राज़ के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट। अब चलिए फटाफट हम लोग दोनों गज़ल को समझ लेते हैं। तो पहली गज़ल मैं यहाँ पर पढ़ रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा आप लोग, बहुत ही अच्छे अंदाज में लिखे हैं, अपने जज्बातों को ज़ाहिर किए हैं अहमद फ़राज़ बहुत ही अच्छे तरीके से। ज़रा सुनिए। दौलत दर्द को दुनिया से छिपा कर रखना, आँख में बूंद ना हो दिल में समंदर रखना। यहाँ पर इस पहले लाइन में अहमद फ़राज़ जो है ना, जज्बात की गहराइयों में जाकर बोल रहे हैं कि दौलत दर्द को दुनिया से छिपा कर रखना, यानी कि ये जो तुम्हारे अंदर दर्द है ना, तुमको जो गम मिल रहे हैं, जो दर्द मिल रहा है तुमको, इस दर्द की दौलत को दुनिया से छिपा कर रखना। दुनिया को कभी पता नहीं चलना चाहिए कि तुम्हारे अंदर कितना दर्द छुपा हुआ है, तुमको किस चीज़ का गम है, तुम किस किस चीज़ से गम मिला है, तुम किस दौर से होकर गुजर रहे हो, तुम्हारे अंदर कितना दर्द छुपा हुआ है, ये कभी भी दुनिया को पता नहीं चलना चाहिए। यानी कि दर्द की दौलत को दुनिया से छुपा कर रखना है, आँख में बूंद ना हो दिल में समंदर रखना, यानी कि भले ही लोगों के सामने तुम्हारे आँख से एक बूंद भी आंसू ना आए, लेकिन दिल में दिल में आंसुओं का समंदर रखना। कल गए गुजरे ज़मानों का ख्याल आएगा, आज इतना भी न रातों को मुनव्वर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ कि अभी जिस तरह की ज़िंदगी हम लोग जी रहे हैं, अभी जिस तरह का भी हम लोग का प्रेजेंट टाइम चल रहा है, लेकिन याद रखना फ्यूचर में यानी कि मुस्तकबिल में, भविष्य में हम इन्हीं ज़मानों को याद करेंगे। अभी जो हम लोग ज़िंदगी जी रहे हैं इसी समय को याद करेंगे, ठीक है ना। और ऐसा ना हो कि फ्यूचर में जो है ना हम अभी के ज़मानों को, अभी की यादों को याद करके हम मायूस हो जाए, हम अफसोस करें कि काश हम अपने ज़माने में खेल कूद लिए रहते हैं, ठीक है। मतलब किसी चीज़ का अफसोस नहीं होना चाहिए। इसीलिए अभी के जम, अभी के दौर को, अभी जो तुम प्रेजेंट टाइम में जो अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हो ना, अभी अभी के ज़िंदगी को इतने अच्छे से गुजारो कि आगे चलकर फ्यूचर में तुमको अफसोस ना हो, ठीक है ना। यानी कि आगे चलकर तुम फ्यूचर में अपने पिछले यानी कि पास्ट लाइफ को याद करो तो तुम्हें किसी चीज़ का अफसोस ना हो। इस तरह के लाइफ को गुजारो अभी प्रेजेंट टाइम में, ठीक है। अपनी आशिफ्ता मिजाजी पे हंसी आती है, दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ कि हमारा जो मिजाज है ना, ये क्या बताएं, बिखरा हुआ टाइप का है। हम मुझे अपने आशिफ्ता मिजाजी पर ही हंसी आती है, क्या बताएं। दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना, यानी कि मैं खुद कांच हूँ, मतलब मैं खुद कांच हूँ और मैंने दुश्मनी पत्थर से ले रखी है। अब सोचो ज़रा, कांच और पत्थर में जब टकराव होगा, दोनों लड़ेंगे तो टूटेगा क्या? कांच टूटेगा। यानी कि मैं मैं खुद कांच हूँ और पत्थर से, संग से मैंने दुश्मनी कर रखी है, और जब दोनों लड़ेंगे तो कांच तो चूर चूर हो जाएगा, यानी कि मैं चूर चूर हो जाऊंगा, ठीक है ना। मुझे अपनी आशिफ्ता मिजाजी पे ही हंसी आती है।
आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की, पर ना ऐसी के कदम घर से बाहर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ अपने महबूब को कि तुम्हारे आने की आस कब तक, कब नहीं थी, अभी भी है, और अभी तुम्हारे आने की जो आशा है ना इस कदर बढ़ चुकी है कि अब मैं अपने घर से कदम बाहर नहीं निकाल रहा हूँ, कहीं जा ना नहीं रहा हूँ, इसलिए कि अगर मैं कहीं बाहर चला गया और तुम उसी वक्त आ गई तो फिर तुमसे मुलाकात नहीं हो पाएगी, इसी वजह से मैं अपने घर से बाहर नहीं निकल रहा हूँ। यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की, यानी कि आशा कब नहीं थी, हमेशा से आस लगी हुई थी कि तुम आओगी तुम आओगी। अब ये जो आस है ना इस कदर बढ़ चुकी है कि अब मैं अपने घर से बाहर भी नहीं निकलता हूँ, ठीक है ना। जिक्र उसका सही बज़्म में बैठे हो फ़राज़, दर्द कैसा ही उठे, हाथ दिल पर, हाथ ना दिल पर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं, लास्ट लाइन है, अहमद फ़राज़ बोल रहे हैं कि अगर तुम कहीं बाहर जाते हो, ठीक है ना, किसी महफिल में बैठो, मतलब किसी के घर जाते हो, कोई कहीं पर भी तुम बैठ रहे हो और तुम्हारे अपने रिश्तेदारों की या फिर तुम्हारे महबूब की बातें होती है, तो अपने चेहरे के हाव भाव को मत चेंज करना, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को चेंज मत करना, अपने दिल पर हाथ मत रख लेना बात आते ही, नहीं तो लोग समझ जाएंगे कि तुम्हारा उस इंसान से कोई ना कोई रिश्ता है, ठीक है। मतलब अगर तुम्हारे अपने रिश्तेदारों की या फिर तुम्हारे महबूब की बातें होती हैं कहीं पर और तुम वहाँ पर हो और सुनने के बाद उस मतलब अपने महबूब की बातें सुनने के बाद दिल पर हाथ रख लेते हो, यानी कि अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को बदल लेते हो, तो फिर लोग को शक हो जाएगा तुम पर कि ज़रूर इससे तुम्हारा कोई ना कोई नाता है, ठीक है ना। तो इसीलिए उठे हाथ ना दिल पर रखना, यानी कि कभी भी अपने दिल पर हाथ मत रखना, यानी कि अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को चेंज मत करना। तो फाइनली यहाँ पर हो गई पहली गज़ल कंप्लीट। अब चलिए दूसरी गज़ल को भी मैं पढ़ देती हूँ। तेरे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग, लोग क्या सादा हैं सूरज को दिखाते हैं चिराग। यहाँ पर जो है ना अहमद फ़राज़ बोल रहे हैं कि तुम्हारे होते हुए महफिल में जलाते हैं चिराग, तुम तो खुद एक चिराग हो, तुम खुद एक सूरज की तरह हो, लोग क्या सादा है सूरज को दिखाते हैं चिराग, यानी कि अपने महबूब को सूरज कह रहे हैं, ठीक है ना। बोल रहे हैं कि तुम तो खुद एक सूरज हो और तुम्हारे होते हुए लोग महफिल महफिल में जो है ना चिराग जलाते हैं। लोग क्या सादा है, क्या लोगों को समझ नहीं है, क्या लोग बेवकूफ़ हैं कि सूरज को, सूरज के होते हुए भी वो महफिल में चिराग जला रहे हैं। अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा है, खुद नहीं रखते तो औरों के बुझाते हैं चिराग। यहाँ पर अहमद फ़राज़ बोल रहे हैं कि वो लोग जो अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा है, यानी कि उनके घर में खुद चिराग नहीं है, उनके घर में खुद खुशी नहीं है, ठीक है। अगर दूसरे के घर में जो है ना चिराग जल रहा है, यानी कि दूसरे लोग, दूसरे के घर में सभी लोग खुश हैं, अपने अच्छे जीवन को बिता रहे हैं, खुशहाल ज़िंदगी को बिता रहे हैं, तो वो लोग जो नाखुश है, यानी कि जिनके ज़िंदगी में, जिनके घर में चिराग नहीं जल पा रहा है, यानी कि वो खुशी नहीं है, वो खुद अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा है, खुद वो मतलब फेल है ज़िंदगी में, कुछ नहीं कर पाए हैं, तो वो लोग जो है ना खुद तो शर्मिंदा है, मतलब उनके घर में खुद तो चिला चिराग है ही नहीं, खुद का घर का चिराग तो बुझा हुआ ही है, लेकिन जो लोग के घर में चिराग है, जिनके घर में खुशी है, उसकी खुशी को भी बुझाने के लिए चले जाते हैं, यानी कि उसकी चिराग को भी बुझाने के लिए चले जाते हैं। क्या बताएं ऐसे ऐसे लोग को। बस्तियां दूर हुई जाती हैं रफ्ता रफ्ता, दम बदम आंखों से छिपते चले जाते हैं चिराग। अभी का जो जनरेशन है ना, टेक्नोलॉजी बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रही है, लोग बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, डिजिटल इंडिया होते जा रहा है, सब कुछ डिजिटल होते जा रहा है। और इस दौर में बस्तियाँ दूर हुई जाती हैं और रफ्ता रफ्ता दम बदम आँखों से छिपते चले जाते हैं चिराग। और इस जनरेशन में बस्तियाँ जो है ना दूर हुई जा रही हैं और चिराग बुझते चले जा रहे हैं, अपनापन धीरे धीरे ख़त्म होते जा रहा है। क्या खबर उनको कि दामन भी भड़क उठते हैं, जो ज़मानों की हवाओं से बचाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ कि उनको क्या खबर है जो लोग चिराग को बचाने के लिए जाते हैं हवाओं से, यानी कि तेज़ जब हवाएं चलती हैं तो चिराग कहीं बुझ ना जाए, उसे बचाने के लिए जो लोग जाते हैं उनको क्या खबर है कि दामन भी भड़क उठते हैं, यानी कि अगर उस चिराग का लौ उनके दामन में भी लग जाएगा ना तो वो खुद भड़क उठे उठेंगे, यानी कि वो खुद जल सकते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि कभी किसी को बचाने के लिए जाओ तो खुद के दामन में ही आग लग जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर इस लाइन के ज़रिए अहमद फ़राज़ ये बताने की कोशिश की है कि आजकल भलाई का ज़माना ही नहीं रहा, मतलब किसी दूसरे के मामले में पड़ो सुलझाने के लिए मामलों को तो खुद ही मतलब खुद ही बदनाम हो जाना पड़ रहा है आजकल, यानी कि खुद पर ही लोग इल्ज़ाम लगा दे रहे हैं। गोसे बख्त हैं हम लोग, पेरोशन है ज़मीर, खुद अंधेरे में है दुनिया को दिखाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं कि चलो हमारी जो नसीब थी वो उतनी अच्छी नहीं थी, हम बदनसीब हैं, हम बदकिस्मत हैं, हमारी नसीब हमारे साथ नहीं दी, हम अंधेरे में हैं, लेकिन हाँ हम दुनिया को चिराग दिखा सकते हैं, यानी कि जो दूसरे लोग हैं उनको हम बता सकते हैं, उनको समझा सकते हैं, सही रास्ता दिखा सकते हैं। भले ही हमारा नसीब हमारा साथ नहीं दी, ठीक है, हम लोग खुद अंधेरे में रह गए, लेकिन हम दूसरे को बता सकते हैं, दूसरे को सही रास्ता, दूसरे को चिराग दिखा सकते हैं। बस्तियाँ चांद सितारों की बसाने वालों कर रहे अर्ज पे बुझने चले जाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहा है अहमद फ़राज़ कि बस्तियाँ चांद सितारों पे बसाने वालों, अभी के ज़माने में लोग जा रहे हैं अपने घर को बसाने के लिए चांद पर, चांद, मंगल ग्रह, तारे वगैरह ढूंढ, अभी कितने सारे खोज हो रहे हैं। और देखिए चंद्रयान थ्री भी गया है चांद पर। तो यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ का कहना यही है कि बस्तियाँ चांद सितारों पे बसाने वालों, सबसे पहले तुम धरती पर जहाँ पर बसे हो ना, वहाँ की चिराग को तो बचा लो, यहाँ के चिराग बुझते ही जा रहे हैं। सबसे पहले जहाँ पर तुम बसे हो, जहाँ पर तुम्हारा घर है, यहाँ के चिराग को बचाओ, ठीक है। और तुम अभी चांद पर जाने की बात कर रहे हो, चांद पर घर बसाने की बात कर रहे हो, सबसे पहले जहाँ पर तुम बसे हो वहाँ के चिराग को बचा लो, ठीक है। ऐसे बेदर्द हुए हम भी कि अब गुलशन पर बर्क गिरती है तो ज़िंदा में जलाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं अहमद फ़राज़ कि अब हम लोग ऐसे बेदर्द हो गए हैं ना, अब हम भी ऐसे बेदर्द हो गए हैं कि अगर बाहर गुलशन में बर्क यानी कि बिजली गिरती है ना, तो हम लोग कैद खाने यानी कि ज़िंदा में क्या करते हैं, जलाते हैं चिराग और इस बात की खुशी मनाते हैं कि चलो अब हम बच गए, यानी कि अच्छा हुआ कि हम बाहर नहीं थे, हम कैद खाने में थे तो हम बच गए। ये चिराग जलाकर हम लोग खुशी मनाते हैं। ऐसे हम बेदर्द हो गए हैं, बल्कि इस बात का दुख नहीं होता है हमें कि वो लोग जो बाहर गुलशन में थे, जो कैद खाने से बाहर थे, उन पर बिजली गिरी तो वो लोग मर गए होंगे, उनका इंतकाल हो गया होगा। तो इस बात की दुख नहीं है हमें, बल्कि इस बात की खुशी है कि चलो हम बच गए, हम बाहर नहीं थे, अच्छा हुआ हम कैद खाने में थे तो हम बच गए, हम पर बिजली नहीं गिरा, इस बात की खुशी है। ऐसे हम बेदर्द हो गए हैं, अहमद फ़राज़ कह रहे हैं। अब देखिए ये लास्ट लाइन है, ऐसी तारीकी आँखों में बसी है कि फ़राज़ रात तो रात है, हम दिन को जलाते हैं चिराग। यहाँ पर बोल रहे हैं हमारे ज़िंदगी में इतना अंधेरा हो गया है ना कि रात तो रात है, अब हम दिन में भी चिराग जलाते हैं। अहमद फ़राज़ का कहना है कि ऐसी तारीकी, ऐसा अंधेरा हमारे आँखों पे बस गया है, हमारे ज़िंदगी में एक ऐसा अंधेरा छा गया है कि रात तो रात है, हम दिन को भी चिराग जलाते हैं। और यहाँ पर फाइनली हो जाता है टोटल चैप्टर कंप्लीट, यानी कि चारों के चारों चैप्टर को आज के इस वीडियो में हम लोग पूर्ण रूप से कंप्लीट कर लिया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। लेकिन हाँ, चारों चैप्टर तो कंप्लीट हो गया ना, चारों गज़ल को मैं पढ़कर उसका तशरीह कर दी, राइटर के बारे में बता दी, यानी कि पूर्ण रूप से चारों चैप्टर कंप्लीट। अब हम लोग अगले वीडियो में इकतीसवें चैप्टर से स्टार्ट करेंगे और आगे के चैप्टर को हम लोग कंटिन्यू रखेंगे और बहुत जल्द कंप्लीट हो जाने वाला है आप लोगों का उर्दू का बुक। बस आप लोग लाइक शेयर करके मोटिवेशन बढ़ाइए। देखिए जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। यहाँ तक तो I hope आप लोग स्क्रीनशॉट नहीं लिए होंगे, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और I hope आप लोग लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। देखिए जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, आप लोगों का ये सपोर्ट ही हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है निरंतर क्लास लेते रहने की, ठीक है ना। बहुत कम व्यूज़ आते हैं, बहुत कम लाइक्स होते हैं, तो एक तरह से कमी महसूस होती है, वहाँ पर थोड़ी सी मैं डीमोटिवेट होती हूँ, लेकिन फिर भी अपने आप को मोटिवेट करती हूँ कि शायद मैंने ही कुछ बेहतर नहीं किया, अगले वीडियो में हम और बेहतर करेंगे, तो वहाँ से भी हमें मोटिवेशन मिलता है। लेकिन जैसा भी हो आप लोग लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि मोटिवेशन मिले, ठीक है ना, और बेहतर करने की, ज़बरदस्त ट्रिक लाने की। अभी देखिए आप लोगों का बहुत जल्द Urdu Grammar जो है उसमें धांसू वीडियो आने वाला है मुज़क्कर और मुअन्नस का, ठीक है ना। बहुत कुछ अभी आप लोगों को बताना है। 2024 के एग्ज़ाम में ख़त और एप्लीकेशन कैसे लिखा जाता है उर्दू में, ये मैं आप लोग को बताऊंगी। एग्ज़ाम्स के पहले पेपर उर्दू का कैसा लिखा, कैसे लिखा जाता है, ये मैं आप लोग को बताऊँगी। बहुत कुछ जानना है, ऑब्जेक्टिव का लाइव चलेगा, ठीक है ना। टोटल मैं आप लोगों को गाइड करूंगी। तो इन सभी चीज़ों का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।